हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नगवणा के हनुमान जी का अलगी रहसे जिला मुख्याले से 40 किलोमेटर दूर पोसित्रा ग्राम पंचयत के अंतरगत नगवणा गाओं का सबसे अलगी रहसे और चमतकार है जहां आसपास गाओं ही नहीं बलकि कई राज्यों के लोग हमेशा नगवणा गाओं के हनुमान जी के मंदर में आते हैं जो काम बड़े से बड़े डॉक्टर नहीं करते वो काम हनुमान के परमभक्त लक्षमन जी महाराज जो सरल संभाओं के धनी है और धन्म करने में सबसे बड़ा पुन्य मानते हैं लक्षमन जी महाराज लाखों लोगों का परिवारों को नई जिंदगी दी है आपको हम विस्तार से बताते हैं कि लक्षमन जी महाराज बच्पन से ही भक्ती में विलप थे जब वे चोटे थे तो अपने घर अपना काम था बेड़ बकरिया रखते थे और हमेशा जंगलों में उनको सराने जाते थे एक बार उनको बाल रूपी बालक मिला और उनको बोला कि हे लक्षमन तुम उस जगा जाओ और सेवा करो आपको लोगों की और जीव जन्तुओं को सेवा करो उस दिन लक्षमन जी माराज हरुमान जी की सेवा में लगे उनकी भक्ती देखकर आप भी हैनान हो जाएंगे वो हर दिन सुबा जल्दी पांच गाओं में कुत्तों को रोटी देते हैं रिक्षा में भर कर फिर सिरोडी से लेकर सिरोही मुख्याले तक नाशनल हाइवे पर हर दिन आवारे पशुओं को हरा चारा डालना हर दिन हर गौशाला में गायों को चारा भिचपाना जहां महराज का बच्पन भक्ती में विलब थे वो नागाणी और पोसित्रा के बीच नैरिया हनुमान जी हैं जहां जंगलों में 30 साल खुले आसमा हनुमान जी की भक्ती की लक्षमन जी महराज कम से कम 30 सालों से खाना नहीं खाते सरिफ पानी चाय पीते हैं उनको भक्ती सिरफ चीव चंतूओं की सेवा ही अपनी शक्ती मानते हैं उनका हनुमान जी के आशिरवात से लाखों लोगों का कैंसर और अन्य बिमारियों को ठीक किया है और मुखे बात यह है कि शराब चुडाना सबसे बड़ी शक्ती है कई राज्यों में लाखों लोगों का शराब और कैं अच्छा भी नहीं होती ऐसे में लाकों लोगों की जंदगी बचा कर घर परिवार को खुशी दिये राजसान गुज्राक महाराश्रम अद्रप्रदेश उत्तरप्रदेश दिली और अन्य जिलो और दूसरे राज्यों से लोग हमेशा आते हैं आज में लक्षमन जी महाराज बहुत पुरानी कस्टे कुटिया में भक्ति करते हैं जागरुक टेवी के नगानी से खास रपोर्ट